विकास और विरासत दोनों का इसमें उल्लेख है और नए संकल्प भी बताते हैं कि महिला, युवक, गरीब और किसान, इनके लिए क्या-क्या, कैसा प्रायोरिटी एरिया है, ये सब बताया। तो मुझे लगा ये बहुत महत्वपूर्ण है। किसान को एक प्रति एकड़ अठारह हजार करोड़, अठारह हजार रुपए की सब्सिडी मिलती है। किसान को तीस हजार रुपये करोड़ रुपए प्रीमियम भर के एक लाख पचास हजार करोड़ रुपए उनको क्लेम्स के रूप में वापस मिला है। उनको आ, पेंशन भी मिल रही है, उनको तीस तीस हजार रुपए किसान सम्मान योजना के आज तक मिले हैं। तो ये जो सब आ, और एमएसपी बढ़ा है और सबसे ज़्यादा सरकारी खरीद हुई है, तो ये जो किसान के खाते में डायरेक्ट पैसा जा रहा है उसके बारे में भी बात किया, ऐसे ही सब विषयों में किया है। मुझे लगता है ये प्रागतिक सरकार का एक प्रागतिक दिशा दिग्दर्शन है कि 2000 आने वाले 25 साल में कैसे देश विकसित होगा, इसका ये रोड मैप है।